तो यार बाई आपके घर में भी LED बल्ब तो आप यूज़ करते होंगे और वो खराब हो जाते हैं तो यार मेरे पास भी एक बल्ब जोता वो खराब हो गया था और इसका मैंने यहाँ पर एक इस पीकर बना दिया रीचारजबल वाला और आप इसे कहीं पर भी ले जासकते लिए और इसका जूज़ान्द और बहुत ही ज्यादा साउंड है तो इस वाली वीडियो में खराब वाले LED बल्ब से एक रीचारजबल बनाकर दिखाने वाले हैं बाद चालू करते इस वाली वीडियो को और मैं हूँ विश्याल और आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने इडूप चनल मिश्टर धारोन्या पर चलते फटाफटे इस्टूडियो का अंदर चलो तो भाईयो में सबसे बेले यहां पर लेना हुगा एक LED बल्ब जो की खराब वाला है अगर आपके बाद खराब LED बल्ब नहीं है तो आप किसी लड़ाकू पडोसी का भी खोल सकते हो रात में वेसे यार वो आपको CCTV के मेरे के अंदर देख लेगा और बात में आपकी पुंग पुड़ी दिखरी आपको इसको हमें समाल के रखना क्योंकि यह बहुत ज्यादा इंपोर्डेट चीज अब यहां पर हमें क्या करना होगा इसको तो साइड में रख देंगे और एक इस पीकर ले लेंगे तो यहां पर यह चार वाट का स्पीकर है मेरे पास जो कि मैंने मचे में अगहां रख देंगे पर कि तो समय यहां पर बसके में से बाद होनो डाइर तो इस में निचे जाए से टांगे देंगे और इसको super glue के दुवारा अच्छे से चारो और से जिपका देंगे super glue लगाते से मैं आपको ध्यान रखना हुआ इसके परदे पर ना लग जाए वरना ये खराब हो सकता है अब यहां पर मैंने इसके wire connect कर दिये दो इस टाइप से अब हमारी जो नीचे की body थी LED बल्ब की उसको लेना है और यहां पर जो आपको LED दिख रही है इसको में खोल लेंगे ठीक है तो यहां पर दो screw लगे हैं इनको निकालने के बाद में इसका पूरा circuit में निकाल दूँगा जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूं उस टाइप से ठीक है तो यहां पर मैंने अब किया है कि इसका पूरा circuit निकाल दिया है और अब यहां पर मैं एक amplifier board का use करने वाला हूं यह वाला amplifier board जो है मेरे पास पूराना speaker पड़ा था उसी का मैंने निकाला है अगर आपके पड़ा हो तो वो ले सकते हो वहना इसी amplifier board की मैं link description में डाल दूँगा वहां से purchase भी कर सकते हो तो अब यहां पर इसका जो power jk है जहां पर हम इसको charge करते है बैटरी को वो यहां पर निकाल देंगे soldering iron से और दो wire यहां पर connect कर देंगे हम अब इसके पीछे की जायट में जो switch लगा हुआ है इसको भी खोल कर इसके पीछे की जायट में दो wire connect कर देंगे अब यहां पर हमार जो beat plus लिखा हुआ है उसके पूला एजय्स की जायए आप इसके प्रेंटों होता है यहां पर निकाल लेंगे और आप यहां पर देख सको तो isके नदर चार wire दिखिंगे आ तो इसके अंदर जो आपको समझ में आएगा कौन सा वायर क्या है तो यहां पर मैंने एक डाइग्राम आपको दिया गया है लिखकर तो इसको आप देख सकते हो फोलो कर सकते हो और उसके बाद यहां पर आपको तीन पीन लगानी है जहां पर आपको यहां पर देख सकते हो ल और S भी लिखा हुआ है वहाँ पर speaker लगाना है ठीक है अब इसके अंदर जो हम power देने के लिए यहाँ पर 3.7 वोड की लिथियम आयन बैटरी का यूज करने वाले हैं आप आप इसे भी निकाल सकते हैं इसको जैसे की पुराने laptop की बैटरी या फिर कोई पुराना जो आपका power bank है उसके अंदर से भी आपको easily मिल जाएगा या फिर यह नहीं मिलता है तो आप पुराने mobile की बैटरी का भी यूज कर सकते हो ठीक है तो इसका प्लस माइनस में दोनों को हमारे amplify board के अंदर लगा देता हूं इस टाइप से और अब हमारे जी नीचे वारी बोडी भी उसको करेंगे और यहां पर नीचे की साइड म след को एक साथ मेंगरे ल करना में जहां तो यहाँ पर हम उपकी वीडियो आगे का मिलता लगा तो यहां पर हमें स्वीच का यूज यहां पर कुछ नया आइडिया लगाएंगे इसको आपके लाव और कोई चालू नहीं करेगा मैं आपको बताने वाला हूं जिसको इसका नोलेज होगा वही चालू कर पाएगा वरना और लोग बाग देखते रहेंगे लेकिन चालू नहीं होगा ठीक है तो इसका जो मारे पाँच रुपए का आपको इलेक्ट्रोनी शॉप पर चार्जिंग जेक मिल जाएगा आप उसको खरीद लेना और यहां पर हमें साइड में लगाना और इसको तो इसका प्लस और माइनस जो है यहां पर लंबी वाली लेग जो होती प्लस की और छोटी वाली लेग होती यहां पर इस टैप से कनेट करके लगा देंगे अब ओक्स के जो वायर थे वह एंप्लिफायर बोड से मैंने खोल दिये थे क्योंकि इस होल से निकालना था और एक यहां पर गिठान बांदेंगे ताकि यह बाहर निकलना जाए और हमारे सोल्डिंग तूटना जाए और वाप अब सकते हो कि यह आपस में टकरा करें अंदर स्वोट् सरकेट हो सकता है यह बिल्कुल पास पास में रहने वाले तो इसलिए यहां पर इनको उपर टेप कवर करना ज़रूरी है यहां पर मैंने इसको कवर कर दिया है तो अब यहां पर ऑम इस बल्ब के अंदर कर देता हूं और फाइनली गाइज जो हमारा स्पीकर है वो यहां पर चलो होने के लिए तैयार है लेकिन अभी इसको हम नहीं चला सकते क्योंकि इसका जो स्वीच वाला सिस्टा में वह हमने तोड़ा अलग टाइप का किया है इसके अंदर तो आपको समझा देता हूं जो नी मार्केट में मिल जाएगा या फिर पुराना वाला भी यूज कर सकते हो और यहां पर जो दोनों पॉइंट है इसके उसके अंदर एक जंपर वायर इस टैप कम लगा देंगे तो यहां पर एक वायर को दोनों तरफ से छिलने के बाद में इस टैप से हम फसा कर इसको कस दें लगाएंगे तो हमारे जो पेंडर इसके अंदर पावर जाना इस्ट्राट हो जाएगा जैसे एक चारस लहागेuję और यहां पर अभी तो मतलब हमारे ब्यूर्टी को लोगी और इसके अंदर जो बैटरी डाली हमने वो काफी लोंग टाइम तर चलेगी लगभा आपके चार से पांच गंदे तक आपको बेक अप दे देगा विक यह चोटा एंप्लिफायर बोर्ड लगाए हमने और एकी स्पीकर लगाया इसके अंदर जो आपको काफी देड तक इसके अंदर साउंड मिलता रहेगा अब यहां पर इसको हम चला कर देख लेते हैं और मैं आपको नहीं बोलूँगा कि यह कितने अब भेंकर आवाज कर रहा कि इसे क्या कर रहा कितनी क्वालिटी आरी आपको खुद को पता लग जाएगा जिसे आप इसका साउंड सु आवाजाचा शोच आपको आवाजाचा जाओ आवाजाचा आवाजा कर दो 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 कर दूंद कर देख लिए आप सबीने वीडियो को कैसा लागा आपको मुझे कमेंट कर ज़रूर बता देना कोई दूर से देखकर यह नहीं कह सकता कि यह लाइट बल्ब है या फिर बहुत ही ज्यादा यूनिक चीज है क्रेटिविटी वाली चीज है आप घर पर ज़रूर बना इसको और कौन-कौन बनाने वाला कमेंट करके ज़रूर बता देना अच्छा लागाओ वीडियो तो लाइ बायर बेड़ीज